हाउ you friends, तो कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी अच्छे हो गए। आपका स्वागत है हमारे अगले वीडियो सेगमेंट में। आज हम बात करूंगा mortgage की डेफिनेशन के बारे में, mortgage क्या होता है, ओके, इसके बारे में कुछ एसेंशियल एलिमेंट्स एंड इसके इससे जुड़ी हुई कुछ और प्रोविजंस के बारे में हम जानेंगे आज की इस वीडियो में। इस वीडियो को पूरा देखिएगा, ज़रा से स्किप मत करिएगा। इस वीडियो को देखने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अगर आपने हमारे TPA के ऊपर, Transfer of Property Act के ऊपर अगर कोई वीडियोस नहीं देखी हैं सो आप प्लीज़ उसको भी देख सकते हो प्लेलिस्ट में जाकर। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो बिना किसी देरी से। फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आपको mortgage का हिंदी में मीनिंग बता देता हूँ। हिंदी में मीनिंग है mortgage का बंधक। बंधक कैसे? अगर कोई पर्सन जो है अपनी प्रॉपर्टी किसी के पास गिरवी रखता है, वो प्रॉपर्टी क्या होनी चाहिए? वो प्रॉपर्टी अचल संपत्ति होनी चाहिए, ओके। और वो अचल संपत्ति को किसी के पास गिरवी रखता है और उससे पैसे लेता है, उसको हम कहते हैं mortgage, ओके। उसी प्रोसेस को कहेंगे mortgage. अब बात आती है कि mortgage अगर वो होती है तो प्लेज क्या होती है। प्लेज भी guys same as it is, हम अपनी प्रॉपर्टी को किसी के पास ऐसे रखकर उससे पैसे लेते हैं, लेकिन mortgage एंड प्लेज में एक बड़ा डिफरेंस है। वो क्या है? जो प्लेज होती है वो अचल संपत्ति से चल संपत्ति से डील करती है और mortgage जो होगी वो अचल संपत्ति से डील करेगी। फॉर एग्जांपल, जैसे आप अपनी गाड़ी जो है, अपनी गाड़ी लेकर किसी अपने फ्रेंड के पास गए और आपने अपने दोस्त को कहा कि मेरी गाड़ी तू रख ले, मुझे कुछ पैसे उधार दे दे, ओके, जब मैं तुझे पैसे वापस कर दूंगा तो जो है गाड़ी मुझे वापस कर देना, ओके। ये क्या हो गई? ये प्लेज हो गई, क्योंकि यहाँ पे क्या आ गया, यहाँ पे चल संपत्ति आ गई, गाड़ी आ गई। गाड़ी जो है एक मूवेबल प्रॉपर्टी है। अगर बात करें mortgage की, mortgage की जैसे मैंने आपको पहले एग्जांपल दी, सेम एज it is, आप अपने फ्रेंड के पास गए अपने घर के प्रॉपर्टी के कागज़ लेकर, उसको कहा कि ये ले मेरे प्रॉपर्टी के कागज़ और मुझे पैसे दे दे, जब तक मैं आपको वापस नहीं करता हूँ प्रॉपर्टी प्रॉपर्टी जब तक मैं सॉरी आपको पैसे वापस नहीं करूँगा तब तक जो है प्रॉपर्टी अपने पास रख लें। या फिर आपने उसको प्रॉपर्टी की पोजीशन डिलीवर कर दी, अपना घर दे दिया कि जब तक मैं आपको पैसे वापस नहीं करता हूँ तब तक वहाँ पे आप रह सकते हो। ये होता है mortgage. अगर मैं Bare Act की लैंग्वेज में इसको समझाने की कोशिश करूँ तो सिंपल mortgage ये होता है ट्रांसफ़र ऑफ एन इंटरेस्ट। हम इंटरेस्ट ट्रांसफ़र करते हैं उस प्रॉपर्टी से जुड़ा हुआ किसी अदर पर्सन को।
Okay, transfer of an interest in a specific immovable property. एक मूवेबल प्रॉपर्टी होनी चाहिए, इमूवेबल प्रॉपर्टी होनी चाहिए, वो एक स्पेसिफिक इमूवेबल प्रॉपर्टी होनी चाहिए। मतलब कि एक घर जो है निश्चित होना चाहिए कि यही घर मैं तुझे दूंगा और कोई मैं घर तुझे नहीं दूंगा। वो एक बताया होना चाहिए, स्पेसिफिकली मेंशन किया होना चाहिए कि ये घर जो है मैं तुझे दूंगा, तू मुझे इतने पैसे देना। Okay, transfer of an interest for a specific of a in a specific immovable property for the pay securing the payment of money, okay, या पेमेंट ऑफ डेप्ट, किसी उधार के एज ए सिक्योरिटी में रखा हुआ वो प्रॉपर्टी। हम क्या करते हैं, हम एज ए सिक्योरिटी रख देते हैं प्रॉपर्टी को किसी दूसरे पर्सन के पास for the securing the payment of डेप्ट या पेमेंट ऑफ मनी, उसको कहते हैं mortgage. ओके, अब बात करते हैं इसके एसेंशियल्स एलिमेंट्स ऑफ mortgage जो कि है section 58 में। एसेंशियल एलिमेंट्स क्या कहते हैं mortgage के? एसेंशियल एलिमेंट कहते हैं सबसे पहले तो जो है ट्रांसफ़र किया होना चाहिए उसने इंटरेस्ट किसी दूसरे पर्सन को, और क्या होना चाहिए, इमूवेबल प्रॉपर्टी होनी चाहिए, अचल संपत्ति होनी चाहिए उसमें। ओके, और क्या होना चाहिए, और वो अचल संपत्ति का इंटरेस्ट जो है ट्रांसफ़र किया होना चाहिए फॉर, किसके लिए ट्रांसफ़र किया होना चाहिए, secure the payment of डेप्ट के लिए ट्रांसफ़र किया होना चाहिए। ओके, किसी उधार को जो है सिक्योर करने के लिए हम प्रॉपर्टी अगर ट्रांसफ़र करेंगे उसको कहेंगे mortgage. कौन सी प्रॉपर्टी? इमूवेबल प्रॉपर्टी, अचल संपत्ति। ओके, अब बात आती है mortgage में कितनी पार्टीज होती हैं। mortgage में फ्रेंड्स दो पार्टीज होती हैं, मोर्टगेजर और मोर्टगेजी। अब मोर्टगेजर क्या होगा और मोर्टगेजी क्या होगा? जो मोर्टगेजर होगा वो अपनी प्रॉपर्टी को मोर्टगेजी के पास गिरवी रखेगा, बंधक, एज ए बंधक रखेगा। ओके, और मोर्टगेजी क्या होता है? मोर्टगेजी वो पर्सन होता है जिसको वो प्रॉपर्टी मिल रही है। फॉर एग्जांपल मिस्टर एक्स ने अपनी प्रॉपर्टी को मिस्टर जेड के पास जो है एज ए बंधक, एज ए mortgage रख दिया और उससे जो है मिस्टर जेड से पैसे ले लिए। इसमें जो मिस्टर एक्स है वो क्या होगा, मोर्टगेजर, क्योंकि उसने अपनी प्रॉपर्टी को दिया है। और मिस्टर जेड क्या होगा, मोर्टगेजी, क्योंकि उसने प्रॉपर्टी को लिया है और पैसे जो हैं दिए हैं। ओके, एक मोर्टगेजर, दूसरा मोर्टगेजी।
ओके, आई होप आपको गाइस मीनिंग ऑफ mortgage समझ लग गया होगा। अगली वीडियो में हम इसके काइंड्स के बारे में डिस्कस करेंगे, किसके कि ये कितने तरह की होती है mortgage, उसके बारे में मैं एक डिटेल में वीडियो बनाऊंगा। अगली वीडियो में आप उसको देख सकते हो। ओके, इस वीडियो को अगर आपने पसंद किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें और इस वीडियो को लाइक कर दें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी करना मत भूलिएगा।
लीगल एजुकेशन और नॉलेज लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि जब भी मैं कोई वीडियो लेकर आऊँ आपके पास उसकी नोटिफिकेशन आ जाए और आप उस वीडियो को देख सकें।